Hi everyone, welcome to Missile Classes. मैं आज आप लोगों को बताने वाला हूं कि जो आप लोग का SSC GD का जो प्लेटफॉर्म है, इसमें आप लोग का पचास हजार प्लस Vacancy आने वाले हैं। आज इस Vacancy के बारे में मैं पूरा बेहतर तरीके से आप लोगों को बताने वाला हूं कि इसमें आप लोगों का एज लिमिट क्या होगी, उसके बाद सिलेबस की क्राइटेरिया क्या होगी, उसके बाद इसमें क्वालिफिकेशन क्या चाहिए, उसके बाद हाइट कितना चाहिए, क्या स्टूडेंट्स सारा स्टूडेंट्स भर सकते हैं या नहीं, सारा डिटेल्स आज इस वीडियो के माध्यम से मैं पूरा का पूरा आप लोगों तक बताने की कोशिश करूंगा। बिल्कुल इस वीडियो को बने रहें, चैनल पर नए आए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें और जितना ज्यादा हो सके कोरोना वायरस की तरह इस वीडियो को बनती है मेरे दोस्तों।
तो पहला बात शेयर करें।
यहाँ पे हम लोगों का सर तैयारी कहाँ करें, तो मेरे दोस्तों सबसे पहली बात आती है सर Vacancy तो कोई आ जाती है, भेड़ बकरियों की तरह तो सर भर देते हैं, लेकिन स्टूडेंट्स पास उतना होते जितना सीटें होती है, पर हमारा नहीं सिलेक्शन हो पाता है। ऐसा क्या होता है? क्योंकि आपने उतना बेहतर तरीके से मेहनत नहीं किया है। अगर आप मेहनत किए हैं तो सही प्लेटफॉर्म को नहीं चुने हैं जहां पर आपको सिलेक्टेड क्वेश्चन नहीं मिली है। तो बिल्कुल आप लोगों को डरना नहीं है, आप लोगों को कुछ नहीं करना है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक आप लोगों का Youtube चैनल का लिंक पड़ा हुआ है, उस Youtube चैनल को बिल्कुल आप लोग जल्दी से अभी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही साथ एक व्हाट्सएप ग्रुप बनाया गया है, उस व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा। वहां पे आप लोगों को फ्री में बेहतर से बेहतर तरीके से दो तैयारी कराई जाएगी, एक रुपया भी आप लोगों को नहीं लगेगी। और प्ले स्टोर से Missile Classes के ऐप को जरूर डाउनलोड करना है, क्योंकि वहां पे आप लोगों को टेस्ट सीरीज मिलने वाला है। कहता है कि शेर सा जिगर और गजब के शौक रखता हूं। हर एक फौजी वाले कहते हैं कि शेर सा जिगर और गजब के शौक रखता हूं, अपने देश के खातिर हथेली पे अपना जान रखता हूं। किसी का दम नहीं होती है मेरे दोस्त कि हम अपने हथेली पे हम अपने जान रखकर हम देश की सेवा करें, सिवाय फौजी का। इसलिए मेरे दोस्तों हमेशा जहां भी आपको फौजी लोग दिखे उसका कदर करना सीख लीजिए मेरे दोस्त, क्योंकि आप सभी को पता है कि वो लोग अगर बॉर्डर पे है तभी जाकर हम लोग सुरक्षित है। अगर वो लोग नहीं है बॉर्डर पे, सही से नहीं तैनात रहेंगे तो आज हमारे आतंकवाद हमारे देश में घुस जाएगी और हम लोग को फिनिश करके चले जाएंगे। तो चलिए मेरे दोस्तों, पहला आते क्वालिफिकेशन। अब क्वालिफिकेशन की बात अगर मैं करूं, सबसे पहले आप लोग जो भी स्टूडेंट्स टेंथ पास है, फेल वाला नहीं। अब परसेंटेज की मैं बात करूं मेरे दोस्तों तो आप लोग टेंशन नहीं लेना है, सिर्फ पास होना चाहिए। याद रखिएगा सिर्फ पास होना चाहिए, आप कोई भी बोर्ड में पास किए हैं। पहला। दूसरा, अगर आपके पास ट्वेल्थ का सर्टिफिकेट है तो और अच्छी बात है। अगर आपने ग्रेजुएशन करके रखा है तो आपका तो होगा ही नहीं, क्योंकि आपका एज निकल गया होगा, ठीक है। तो तैंतीस परसेंट मतलब आपका टेंथ में और ट्वेल्थ में पास। अगर आप ट्वेल्थ नहीं भी किए हैं तो कोई बात नहीं, आप टेंथ में आपका पास मार्क्स आना चाहिए। अगर आप पास है तो इसमें आप एलिजिबल है, आप इस फॉर्म को इजिली से भर सकते हैं। स्टेप नंबर वन आते हैं सर स्टेप नंबर टू। अब हम एज के बारे में जैसे मैं बात करने वाला हूं मेरे दोस्तों, एज के बारे में मैं बता देता हूं, फी के बारे में। फी अगर आप एस सी एस टी है तो मेरे दोस्तों याद रखिएगा, एस सी एस टी के लिए अगर मैं बात करूं तो याद रखिएगा सौ रुपया लगेगा, ठीक है। जनरल कैटेगरी के लिए आप लोगों का सौ रुपया लगेगा, एस सी एस टी के लिए शायद फ्री या पचास रुपया होगी, मैं देख रहा हूं, ठीक है। इसके यहाँ पे ध्यान से सुनिएगा। अब यहाँ पे जो मैं चीज बता रहा हूं इसको स्टेप बाय स्टेप समझने की कोशिश कीजिएगा, एक एक स्टेप, ठीक है। चलिए सर, मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग बेहतर तरीके से सुनेंगे और देखेंगे एक एक स्टेट, स्टेटमेंट को।
देखिए, कर्मचारी चयन आयोग कांस्टेबल पचास हजार पदों पर भर्ती के लिए आवेदन के लिए न्यूनतम आयु 18 वर्ष से लेकर अधिकतम आयु 23 वर्ष। मतलब हम लोगों को पता चल गया, अगर मैं एज लिमिट की बात करूं, हमारे स्टार्ट हो रही है 18 से लेकर याद रखिएगा 23 साल तक। लेकिन अगर कोई भी स्टूडेंट्स अगर ओबीसी है, याद रखिएगा ओबीसी है, एससी है या एसटी है, मेरे दोस्तों उनके लिए विशेष प्रकार का छूट होती है। अगर ओबीसी है तो आपकी तीन साल का छूट मिलेगी, अगर एससी और एसटी है तो आपको पांच साल का छूट मिलेगी, अगर एससी है तो आप एसटी है तो आपको पांच साल का, यानी आप 2000 याद रखिएगा सॉरी आपका तेईस साल है तो आप अट्ठाईस साल तक भर सकते हैं जो भी स्टूडेंट्स एससी और एसटी होंगे। और जो भी स्टूडेंट्स अगर ओबीसी है वो छब्बीस साल तक भर सकते हैं। ये आपका बेनिफिट है एज में, ये आप लोगों को डिस्काउंट दिया गया है। चलिए सर, ये बात तो बड़ी मजे से समझ में आ गया है। अब बात करते हैं सर अगला, याद रखिएगा कांस्टेबल पचास से अधिक पदों पर नए भर्ती के आवेदन के लिए आवेदन शुल्क एक सौ रुपया रखा गया है। आपको एक सौ रुपया पे करने के समय आपको एक सौ रुपया देना होगा, जबकि एससी, एसटी, ईएससी और महिला आवेदन के लिए अब शुल्क छूट है। मेरे दोस्तों आप यहाँ पे पता चल गया फीस सबके लिए नहीं है, सिर्फ याद रखिएगा, याद रखिएगा जनरल कैटेगरी के लिए सौ रुपया। और अगर कोई महिला है, ठीक है, कोई महिला है, कोई फीमेल है, कोई फीमेल है या ईडब्ल्यूएस से रिलेटेड है तो उनके लिए इस, ये, ये जो है ये हम लोग का फी है, ये बिल्कुल आप लोगों को एक रुपया नहीं लगेगी। यहां तक तो ये सर पता चल गया है। किसी भी मान्यता प्राप्त बोर्ड या संस्था में बारहवीं पास अभ्यर्थी आवेदन भर सकते हैं, मतलब अगर आप बारहवीं भी किए हैं तभी इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इन पदों पर अभ्यर्थी के चयन के लिए कंप्यूटर आधारित टेस्ट, शारीरिक परीक्षण, दस्तावेज सत्यापन और चिकित्सा परीक्षण किया जाएगा। याद रखिएगा यहाँ पे आप लोगों को जो एग्जाम होगी कंप्यूटर बेस में आप लोगों का पहला लिया जाएगा। SSC GD vacancy का आवेदन कैसे करें, तो देखिए आप लोगों का सबसे पहले ये आधिकारिक वेबसाइट है, इस वेबसाइट में हम लोगों को जाना है और इसको आप फॉर्म को हम लोग को अप्लाई करना है। अब आप ले आते हैं सर फिर से हम लोग लाइन पे। सबसे पहले एज आप लोग एक बार देख लीजिए, मुझे नहीं लगता है कि कोई भी स्टूडेंट्स आप में से होंगे जिसका उम्र यहाँ से पार हो गई है छब्बीस साल से या अट्ठाईस साल से। ये बात आप लोगों को ध्यान रखना है। फीस के बारे में पूरा डिटेल्स में बात किया हूँ, क्वालिफिकेशन के बारे में भी बता दिया हूँ। अगला स्टेप आती है सर एग्जाम कब होगी। मेरे दोस्तों इस फॉर्म का फॉर्म कब से भरा जाएगी ये भी मैं बताने वाला हूँ। याद रखिएगा जो जनवरी हमारा महीना है, जनवरी टू फरवरी में हमारा ये एग्जाम हो जाएगी। अगर कोई स्टूडेंट्स अगर अभी तक तैयारी नहीं किए हैं मेरे दोस्तों, और बेहतर तरीके से अभी भी अगर कोई स्टूडेंट्स चाहते हैं कि सर हमें अभी तक कुछ भी तैयारी नहीं किए हैं और हमें अच्छी तरह से तैयारी करके SSC GD को इस बार पार करके दिखाना है, तो मेरे दोस्तों आप ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएं और हमारा Youtube चैनल जिसमें कंपटीशन की फ्री में तैयारी कराई जाएगी, उस चैनल को बिल्कुल आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है।
चलिए सर, हम लोग एग्जाम डेट भी पता चल गया, जनवरी फरवरी में इसका एग्जाम लिया जाएगा। अब सिलेबस की कैटेगरीज में बात करते हैं। मेरे दोस्तों सिलेबस इसका चार कैटेगरी में हम लोग डिस्कस करेंगे। कितना कैटेगरी में? चार कैटेगरी में इसको हम लोग डिवाइड करते हैं। सिलेबस को समझना बहुत जरूरी है क्योंकि इसी सिलेबस में ही आप लोगों को रिजल्ट बनता है। अगर इस सिलेबस को हम लोग ध्यान से नहीं सुनेंगे तो फिर हमें कुछ होने वाला नहीं है। सबसे पहला हमारा आता है सर जीके। याद रखिए क्या आता है मेरे भाई, सबसे पहले अगर मैं कैटेगरी की बात करूं तो ध्यान से देखिएगा, सबसे पहले हमारा आता है, एक आता है सर जीके, जो जीके में हम लोग का ट्वेंटी क्वेश्चन होगी। एक आता है सर हमारा मैथ, क्या आता है सर? मैथ तो होता है जो याद रखिएगा वो आप लोगों का ट्वेंटी मार्क्स का होगा। कितने मार्क्स का होगा मेरे दोस्तों? तो बताएंगे सर ट्वेंटी मार्क्स का। अगर मैं आते हैं अगला स्टेप जो हमारा आता है सर रीजनिंग, ठीक है, रीजनिंग आती है, मैं शॉर्टकट में लिख दे रहा हूं रीजनिंग ट्वेंटी मार्क्स का। ओके, अब यहाँ पे आता है सर, अगर आप हिंदी लेना चाहते हैं तो आपको हिंदी तैयारी करना है, अगर आप इंग्लिश लेना चाहते हैं तो आप इंग्लिश से तैयारी कर सकते हैं, मतलब ये आपका ट्वेंटी मार्क्स का होगा। अगर टोटल इस तरह से मैं बात करूं तो टोटल हमारा एट्टी मार्क्स का एग्जाम होगी। कितने मार्क्स का? एटी मार्क्स का एग्जाम होगा। हर एक क्वेश्चन आप लोगों का दो दो मार्क्स का दिया जाएगा, हर एक क्वेश्चन जो है दो दो मार्क्स का होगा। इस तरह से मैं बोल सकता हूं एक सौ साठ मार्क्स का आप लोग का एग्जाम होगी। चलिए सर, एग्जाम में हम लोग का इस सिलेबस जो होती है जीके होगी, जीके जीएस मतलब साइंस भी, करंट अफेयर भी इसमें इंक्लूडेड होगी। इसको जीके का मतलब सिर्फ जीके नहीं समझना है, जीके का मतलब आप लोगों को जीके, उसके बाद current affair, science, general studies, इन सब चारे सारी चीजें इसमें इंक्लूडेड होती है। मैथ में आप लोगों को पता है क्या पूछा जाएगा, रीजनिंग में है मेंटल एबिलिटी, और उसके बाद हिंदी इंग्लिश, हिंदी इंग्लिश सारे चीज की तैयारी में करवाऊंगा। टेस्ट सीरीज के लिए आपको प्ले स्टोर से Missile Classes को आपको डाउनलोड कर लेना होगा। अगर टेस्ट सीरीज लगाना चाहते हैं तो प्ले स्टोर से Missile Classes के आपको डाउनलोड कर लेना होगा। चलिए सर, ये स्टेप भी हम लोग को समझ में आ गया है। अब आते हैं सर नोटिफिकेशन हमारा कब से होगी। तो मेरे दोस्तों आप लोगों का अगस्त माह टेंटेटिव बताया गया है, अगस्त माह याद रखिएगा, अगस्त का ट्वेंटी ट्वेंटी सेवन अगस्त से आप लोगों का स्टार स्टार्टिंग होने की पूरी की पूरी प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। यानी आप लोगों का अगस्त से आप लोग इस फॉर्म को बेहतर तरीके से अप्लाई कर सकते हैं। मेरे दोस्तों अपने हाथों से ऐसा अपॉर्चुनिटी, ऐसा उपहार को कभी अपने हाथों से गंवाए नहीं। दिल थाम कर अपने अपने रूम के दरवाजे को बंद करें, अपने दिल के दरवाजे को बंद करें और बेहतर तरीके से तैयारी पर लग जाएं। मेरे दोस्तों इसमें एक भी स्टूडेंट्स, चाहे आपका अंदर में आ, क्या मैं बताऊं, अगर आपका अंदर में आ, सरकारी नौकरी का जज्बा अगर नहीं भी है ना, फिर भी तैयारी करें, क्योंकि अगर आप इस एग्जाम में बैठते हैं तो आपको पता चल जाएगा कि हम पूरे साल, पूरे दस साल से हम क्या पढ़े हैं और हमें क्या पढ़ना चाहिए। मेरे दोस्त इस फॉर्म को एक बार जरूर अप्लाई कीजिएगा। अब एक स्टेटमेंट आती है सर, मैं भूल गया हूं, हाइट।
अगर हाइट की मैं बात करूं मेरे दोस्तों, याद रखिएगा ये हाइट दो कैटेगरी का होता है, एक होता है बॉयज। बॉयज में भी सर याद रखिएगा मेरे दोस्तों, बॉयज का होता है याद रखिएगा 170 आपका होना चाहिए किसी भी हाल में। अगर आप गर्ल्स है तो 155 आपको कम से कम होना चाहिए। बॉय है तो याद रखिएगा 170 होना चाहिए, और गर्ल्स अगर है तो 155 आपका होना चाहिए। ये सॉरी यहाँ पे 150, 157 होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग हाइट वगैरह में सारा चीज बेहतर तरीके से मैंने आप लोगों को बता दिया हूं। अब बात रही इससे तैयारी करेंगे तो तैयारी आप लोगों को बहुत जल्द स्टार्ट हो रही है। तैयारी के लिए एकदम दिल पे दिल पे पूरा हाथ रख लीजिए कि इस बार हमें फोड़ कर दिखाना है एसएससी जीडी को। मेरे दोस्तों इसी तरह से नोटिफिकेशन पाने के लिए आप, आप लोग इस प्लेटफॉर्म से जुड़े रहें। मिलते हैं इसी तरह से नेक्स्ट वीडियो में।